अगले चार महीने तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर इन चार महीने के अंदर तुमने मेहनत लगा ली ना तो तुम अपने स्कोर को बहुत अच्छा कर सकते हो। बट अगर इन चार महीने में भी मस्ती मजाक कर लिया ना तो चार महीने बाद तुम बैठकर रिग्रेट करोगे और सोचोगे कि यार उस टाइम पर वो जो Roadmap दिया था, वो जो प्लानर दिया था, अगर हम फॉलो कर लेते तो आज हमारी कंडीशन ये नहीं होती। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है Prashant, mentor of thousands of students, और आज लेकर आ गया हूं सितंबर से लेकर फरवरी का एक ऐसा Roadmap जो कि आपकी प्रिपरेशन को पूरी तरीके से बदल जाएगा। मुझे पता है टाइम बहुत कम बचा है, ठीक है, अभी तक कितना टाइम खराब कर दिया है यार, तुम्हें रियलाइज हो रहा है या नहीं हो रहा है? स्टार्ट करा था अप्रैल में जब तुम नाइन्थ या टेंथ में आए थे, सपने कितने बड़े थे तुम्हारे उस टाइम पर, अब क्या हो गया उन सपनों को? अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, इतना टाइम खराब कर दिया है। कितने महीने बचे हैं अब? बहुत कम महीने बचे हैं यार, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी। और तुम्हें लग रहा है कि अभी भी टाइम है, तो फिर तो तुम बहुत बड़े भ्रम के अंदर जी रहे हो, तुम एक इमेजिनेशन के अंदर जी रहे हो। तो सबसे पहले तो उठ जाओ उस इमेजिनेशन से। अब मैं हर एक मंथ का एक ऐसा प्लानर दूंगा, अगर इस प्लानर को फॉलो कर लिया ना, मैं स्पेशली बता रहा हूं हर एक स्टूडेंट के लिए जिसकी बैकलॉग हो रखी है, जिसने अभी तक नहीं पढ़ा है, जिसके दिमाग में बहुत सारी चीजें चल रही हैं, अगर तुमने इसको फॉलो करा ना, मैं सच बता रहा हूं मार्क्स बहुत अच्छे आने वाले हैं, और नहीं करोगे तो बाद में रिग्रेट करने वाले हो। सबसे पहले देखते हैं इतने महीने हमारे पास बचे हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। फरवरी को तो अपनी लिस्ट में से काट देना। क्यों काट देना? नाइन्थ वालों के तो एग्जाम होते हैं फेब के अंदर, स्कूल्स के अंदर, और टेंथ वाले रिवाइज करना होता है, तुम्हारे बोर्ड एग्जाम हो रहे होते हैं, सैंपल पेपर लगाने होते हैं, रिवाइज करना होता है, प्री बोर्ड देने होते हैं, बहुत होता है। तो इसको तो मंथ को काट दो, इस मंथ को तो गिनो भी मत। अब वापस से गिनती करो, क्या बचा है? सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, जनवरी। अब जनवरी में भी पंद्रह दिन तुम्हें देना है रिवीजन में, तो इसमें से भी पंद्रह बीस दिन हटा दो, आपके पास केवल दस से पंद्रह दिन बचते हैं जनवरी के भी, ठीक है। अब वापस से गिनती गिनो, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी का आधा। अब सितंबर को भी काट दो। क्यों काट दो? क्योंकि सितंबर में बहुत सारा टाइम तुम्हारा हाफ ईयरली में जाने वाला है। कुछ बच्चों के चल रहे होंगे हाफ ईयरली, है ना। हाफ ईयरली में तुम बहुत ज्यादा अपना टाइम लगाओगे, पढ़ाई करोगे, दस पंद्रह दिन हाफ ईयरली चलते हैं बहुत सारे स्कूल्स के अंदर, तो आपका बहुत सारा समय हाफ ईयरली में जाएगा। तो इस सितंबर को भी काट दो। कितना टाइम बचा है? कितना टाइम बचा है? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, आधा जनवरी, यानी ओवरऑल हंड्रेड डेज। अब बताओ, ये रियलिटी दिखा रहा हूं मैं तुम्हें। अगर सपना है नाइंटी फाइव का तो इतना ही दिन बचा है, अगर पास होना है तो वो तो तुम आखिरी महीने में पढ़ के हो जाओगे, बड़ी बात नहीं है। बट अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं, देख लो सौ दिन बचे हैं। और यही मैं तुम्हें पहले तो तुमसे एक मेरा सवाल है, इस चैलेंज को तुम लेना चाहते हो या नहीं लेना चाहते? हंड्रेड डे का चैलेंज दे रहा हूं, हंड्रेड डे, केवल सौ दिन। सौ दिन करना क्या है? कंसिस्टेंटली पढ़ाई करनी है बस, और कुछ नहीं मांग रहा। कितने घंटे पढ़ाई करनी है? दो से तीन घंटे सेल्फ स्टडी। स्कूल जाते हो, ट्यूशन है, ऑनलाइन क्लासेस जाते हो, उसके बाद दो से तीन घंटे निकाल लो हर रोज बस, अगले सौ दिन तक। मैं गारंटी से बोलता हूं, चाहे अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, बैकलॉग हो रखी है, बहुत सारी प्रॉब्लम है, ये है वो है, कंसिस्टेंट होकर देखो अगले सौ दिन तक। अगर इस चैलेंज को ले रहे हो, कमेंट में लिख देना yes I will follow this hundred day challenge अभी के अभी, और अपने दोस्तों को बता दो। और इस हंड्रेड डे चैलेंज को हर एक स्टूडेंट को लेना है।
जिसको मार्क्स अच्छे लाने हैं, सिंपल सी बात है। अब मैं आपको बताता हूं एक एक महीने का प्लानर क्या है। पहली बात सितंबर, सितंबर में क्या है भैया, हाफ ईयरली आ रहे हैं। पहली चीज मैं बता देता हूं, हाफ ईयरली आ रहे हैं, ये तुम्हारे लिए बेनिफिट है। क्यों बेनिफिट है? बच्चे बोल रहे हैं ना कि टाइम खराब हो जाएगा, हाफ ईयरली में इतना टाइम वेस्ट होगा। सुनो, पहली चीज, हाफ ईयरली में पूरा सिलेबस मत करो। अगर तुम वो स्टूडेंट हो जिसके बहुत सारे चैप्टर बचे हुए हैं, इमेजिन करो हाफ ईयरली में आ रहे हैं साइंस के अंदर अपने चार चैप्टर या फिर मान लेते हैं छह चैप्टर, ठीक है, सिक्स चैप्टर आ रहे हैं। अब उन सिक्स चैप्टर में से आप केवल और केवल चार चैप्टर करके जा रहे हो ना, वो भी इनफ है। दो चैप्टर मत करो, दो चैप्टर मत करो, बट वो जो चार चैप्टर तुम कर रहे हो ना उसको क्वालिटी से करो, यानी उसको ऐसे पढ़ो कि मजा आ जाए, ऐसे पढ़ो कि अगर आपका बोर्ड एग्जाम भी हो ना तो इन चार चैप्टर में से आपका एक नंबर नहीं कटना चाहिए, ऐसे पढ़ना है, है ना। हमें ये नहीं करना सब कुछ कर लेना, ये भी कर लेंगे वो भी कर लेंगे, नहीं, क्वालिटी लाओ। चार चैप्टर पढ़ने हैं बस, बट उसको ऐसे पढ़ेंगे कि बोर्ड एग्जाम भी हो कल तो भी लिख के आ जाएंगे, ठीक है। अगली चीज, हाफ ईयरली के मार्क्स बेटा बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, डरो मत, ठीक है। मैं टेंथ वालों को बोल रहा हूं, तुम्हारे बोर्ड के अंदर काउंट नहीं होंगे तो इतना डरने वाली बात नहीं है। अगर मार्क्स कम भी रहते हैं कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगली चीज, हिंदी इंग्लिश को एकदम सीरियसली लेना। सितंबर का टाइम तुम्हें यूटिलाइज करना है, हिंदी इंग्लिश को पढ़ लेना, क्योंकि मुझे पता है अप्रैल से अभी तक तो तुमने हिंदी इंग्लिश को छुआ नहीं है, अब एकदम राइट टाइम है, प्लीज हिंदी इंग्लिश को पढ़ना। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। क्यों? क्योंकि हाफ ईयरली लिखने जाओगे उसके लिए थोड़ी बहुत तो पढ़ाई करके जाओगे ना, तो उसके क्या करना, राइटिंग प्रैक्टिस कर लेना, आंसर्स को लिखने की तैयारी कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तुम्हारा जो सितंबर का महीना है वो तो हाफ ईयरली में जाएगा, तुम हिंदी इंग्लिश पे फोकस करना और साथ साथ में तुम राइटिंग प्रैक्टिस पे भी फोकस करना। अगर सितंबर में इतना करते हो ठीक है, साथ साथ में जो आपकी ऑनलाइन क्लास वगैरह चलती रहती है, ट्यूशन चलते रहते हैं, वो तो आपको फॉलो करनी है। अब बात करते हैं अक्टूबर से होता है जंग का महीना शुरू। ये है क्या? ये एक ऐसा महीना है जो कि आपके लिए क्या करेगा, आपकी पूरी की पूरी प्रिपरेशन को बदलेगा। और सबसे पहला काम जो कि आपको इस महीने में करना है ना, वो क्या है? वो है मेक सब्जेक्ट वाइज रिसोर्सेस। यानी आपको पता होना चाहिए कौन से रिसोर्सेज को आप फॉलो करने वाले हो। अगर अभी तक रिसोर्सेज पता नहीं चल पा रहे हैं ना तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्योंकि मैं देखता हूं ना बच्चे क्या करते हैं, वो मैथ में आर डी शर्मा करी, नहीं नहीं बेकार बुक है, आर एस अग्रवाल, नहीं नहीं वो भी बेकार है, कौन सी करें, ये कर लें वो कर लें। सौ किताबें मत देखो, एक किताब पे फोकस करो। एक किताब आपकी प्रिपरेशन के लिए इनफ है। साइंस की बोलोगे एन सी ई आर टी ले लो, एक क्वेश्चन बैंक ले लो। अगर आपको लेना है, मैंने आपके लिए बुक बना रखी है, वन शॉट बना रखी है, बेस्ट बुक है, उससे कर लो, उसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वगैरह सब मिल जाते हैं। सिमिलरली मैथ की वन शॉट ले लो, है ना, उसके साथ साथ एस एस टी की वन शॉट ले लो, आपके दिगराज सर ने बनाई है। तो ऐसे आपको क्या करना है, रिसोर्सेज को अपने छांट लेना है कि आपके लिए रिसोर्सेज क्या है। अलग अलग रिसोर्सेज में मत भागो। लेक्चर ले रहे हो साइंस के, मेरे से ही लो, अगर मेरा समझ नहीं आता कोई दिक्कत नहीं, किसी और से पढ़ लो यार, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, सब टीचर अच्छे हैं, किसी और से पढ़ लो, बट फिर उन्हीं से पढ़ना। क्यों? क्योंकि बीच में आप एक चैप्टर मेरे से देखने आ रहे हो, आधा टॉपिक वहां से देख रहे हो, नहीं, ये नहीं करना। अपने रिसोर्सेज को एकदम क्लासिफाई कर लो कि यहां से पढ़ूंगा, ऐसे पढ़ूंगा, ऐसे पढ़ूंगा, बस। अक्टूबर में अपने रिसोर्सेज, अक्टूबर स्टार्ट होने से पहले अपने रिसोर्सेज को एकदम सेट कर लो। और अगर तुम्हें चाहिए मैं सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजी बनाऊं तो मुझे कमेंट में बता देना। अब आपको क्या करना है, यहां पर फोकस करना है किसके ऊपर? पहला काम आपको करना है कोचिंग, ट्यूशन, लेक्चर्स। यानी अगर आप ऑनलाइन क्लास में जाते हो, ट्यूशन में जाते हो, तो उसमें जो लेक्चर चल रहा है इस समय पर अक्टूबर में, आपको वहां से पढ़ाई करनी शुरू करनी है। अब ये मत बोलना कि हमारी तो ना बहुत सारी बैकलॉग पड़ी हुई है, ये क्या करेंगे। छोड़ बैकलॉग, बैकलॉग का सोल्यूशन बताऊंगा, सुन ले पहले मेरी बात। जो चल रहा है लाइव क्लासेस के अंदर, ट्यूशन के अंदर, वहां से स्टार्ट करना है, वहां से उस ही जगह से स्टार्ट करना है। इतना समझ लो, इतना समझ लो, उसी पॉइंट से स्टार्ट करना है, है ना। प्रीवियस जो बैकलॉग है उनके लिए क्या करना है अब मैं आपको बताने वाला हूं। हमें बेसिकली बैकलॉग कैसे क्लियर करेंगे। देखो अक्टूबर मंथ में एक तो हम ऑनलाइन क्लासेस, ट्यूशन वगैरह लेंगे, उसके साथ साथ जो हमारे वीक चैप्टर हैं, देखो बैकलॉग दो टाइप की होती है, एक वो चैप्टर जो कि मैंने पढ़ा ही नहीं आज तक, और एक वो चैप्टर जो कि मैंने पढ़ा था बट मुझे अच्छी तरीके से समझ नहीं आ पाया, उसको हम बोलते हैं वीक चैप्टर। तो वो जो वीक चैप्टर्स है ना बेटा, उनको आपको अक्टूबर में करना है, खत्म करना स्टार्ट करना है। वीक चैप्टर उठाए, साइंस, मैथ, एस एस टी, सबके वीक चैप्टर उठाना स्टार्ट करा, ठीक है। सबके वीक चैप्टर उठाओगे, साथ साथ में डेली की आप क्या करोगे, क्लासेस लेते रहोगे। अगली चीज, कंसिस्टेंसी लेकर आओ, कहीं से खोज के लाओ, ढूंढ के लाओ, बट मुझे कंसिस्टेंसी चाहिए हर एक स्टूडेंट में। अक्टूबर का महीना क्रूशियल होगा, मैं आज बोल रहा हूं। सितंबर में हाफ ईयरली वगैरह रहेंगे, आप बहुत बिजी रहोगे, बट अक्टूबर में जिसने कंसिस्टेंसी ला दी ना, बस उसका काम, ठीक है। अभी तक समझ आ गया, ट्यूशन ले रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, साथ साथ में हम क्या कर रहे हैं, अपने वीक चैप्टर को कर रहे हैं। अभी मैंने उन चैप्टर की बात नहीं करी है जो कि मुझे बिल्कुल नहीं आते हैं ना, उनको बाद में देखेंगे। उसके साथ साथ एक सैंपल पेपर जरूर ले लेना अक्टूबर में। भैया अभी से सैंपल पेपर, हाँ, क्योंकि सैंपल पेपर रियलिटी चेक देता है तुम्हें, है ना। सैंपल पेपर आएंगे, मैं भी आपके लिए लेकर आऊंगा, बता दूंगा आपको जब हम लॉन्च करेंगे, अभी टाइम है उसके लिए। अब बात करते हैं किसकी, नवंबर की। नवंबर का एक ऐसा महीना है जिसको हम बोलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट मंथ। क्यों? यहां पर आएंगे बेटा बहुत सारे फेस्टिवल्स, और जब फेस्टिवल्स आते हैं ना तो क्या होता है, एंजॉयमेंट होता है। जब एंजॉयमेंट होता है तो कंसिस्टेंसी टूटती है। सितंबर अक्टूबर कंसिस्टेंसी रहेगी, नवंबर में ब्रेक करेगी, आज बता रहा हूं, देख लेना, नवंबर में ब्रेक करेगी, और अगर नहीं करेगी ब्रेक तो पचानवे से तुम्हें कोई रोक नहीं पाएगा। तो यानी याद रखना, पहले ही चेतावनी दे रहा हूं, फेस्टिवल आएंगे, बिल्कुल आएंगे, एंजॉय करोगे, बिल्कुल करोगे, बट साथ साथ में थोड़ी बहुत पढ़ाई हमें करती रहनी है, बीच में छोड़नी नहीं है। अब हमें क्या करना है बेसिकली नवंबर में, एक तो जो हमारे ट्यूशन कोचिंग में चल रहा है वो तो हमें पढ़ना ही है नवंबर में, उसके साथ साथ मुझे क्या करना है, मुझे अपनी बैकलॉग्स, बैकलॉग्स कौन सी, वो चैप्टर जो कि मैंने बिल्कुल नहीं पढ़े हैं होंगे ना, जैसे मान लो साइंस के दो चैप्टर हैं जो तो मैंने बिल्कुल अभी तक हाथ नहीं लगाए हैं, एस एस टी के पांच चैप्टर हैं, मैथ के चार चैप्टर हैं। अब इस महीने में आपको अपनी बैकलॉग्स को फटाफट जो चैप्टर जो आपके बिल्कुल वीक है वो खत्म करना आपको स्टार्ट करना पड़ेगा इन the month of क्या, नवंबर। उसके साथ साथ नवंबर के महीने में थोड़ा बहुत टाइम आपको हिंदी इंग्लिश में भी देना पड़ेगा। अक्टूबर में मत दो, कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको नवंबर में आकर देना पड़ेगा। उसके बाद स्टॉप प्रिटेंडिंग टू स्टडी।
बहुत बच्चे करते हैं, अपने माता पिता के सामने किताब लेकर बैठ जाएंगे, पापा मैं तो पढ़ रहा हूँ, मम्मी मैं तो पढ़ रही हूँ, जबकि तुम्हें भी मालूम है तुम अंदर से नहीं पढ़ रहे हो। प्रिटेंड मत करो, अगर नहीं पढ़ना बुक बंद करो, बाहर जाओ। बट अगर पढ़ना है तो ऐसा पढ़ो कि कम में भी अच्छी पढ़ाई हो, है ना। आधे घंटे पढ़ रहे हो, एक घंटे पढ़ रहे हो, दो घंटे पढ़ रहे हो, बट ऐसा पढ़ो कि पूरा कंसंट्रेशन वहां होना चाहिए। फिर चाहे फोन में मैसेज आ रहा है, कुछ भी हो रहा है, फर्क नहीं पड़ना चाहिए। जब ये डेडिकेशन ला दोगे तब हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा नवंबर का प्लानर। अब हम बात करते हैं दिसंबर में हम क्या करेंगे, what is the planner. अब दिसंबर में मेनली कोचिंग्स की, ऑनलाइन क्लासेस की सिलेबस जो है वो खत्म हो जाता है, तो आपको ट्यूशन कोचिंग से छुट्टी मिल जाएगी। अब आपके पास टाइम रहा करेगा, तो अब आप क्या करोगे, अब आप अपनी बैकलॉग्स को तो खत्म करोगे ही, बट उसके साथ साथ दिसंबर महीने से आपको रिवीजन करना है। किसका रिवीजन? उन चैप्टर्स का जो कि आपने अक्टूबर और नवंबर के अंदर पढ़ा था, वो चैप्टर आप उठाओ और फटाफट से रिवीजन करना स्टार्ट करो। ठीक है यार, ये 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 सारा रिवीजन करो एक साथ बैठ के, है ना। और बैकलॉग्स तो खत्म करनी है। अब दिसंबर तक आपकी सारी बैकलॉग्स हो जानी चाहिए, साथ साथ में जो अक्टूबर नवंबर में पढ़ा था उनका रिवीजन हो जाना चाहिए। उसके साथ साथ एक दो सैंपल पेपर दे देना, है ना। आप दिसंबर में एक दो सैंपल, ज्यादा मत देना, एक दो सैंपल पेपर आप प्रैक्टिस करना ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। उसके साथ साथ हेल्थ सही रखना, क्यों? क्योंकि दिसंबर का महीना ठंड होगी, मेनली इंडिया के ज्यादा पार्ट के अंदर ठंड मिलेगी और मौसम बहुत खराब होता है, बहुत बच्चों की तबीयत खराब होती है जिसकी वजह से पंद्रह से बीस दिन खराब हो जाते हैं। इसलिए पहले ही बोल देता हूं, चेतावनी दे देता हूं, ठंड का ख्याल रखना, तबीयत का ख्याल रखना, है ना, बाहर का खाना थोड़ा अवॉइड करना उस समय पर। ये हो गया हमारा दिसंबर का प्लानर। अब बात करते हैं हमारे जनवरी, जो कि आखिरी महीना है, फेब को तो हटा दिया था, जनवरी में क्या करना है। जनवरी जो आधा जनवरी है उसके अंदर आपको करना है राइटिंग प्रैक्टिस प्लस आपकी बैकलॉग्स। अब कौन सी बैकलॉग्स है? बैकलॉग्स तो हमने पिछले ही महीने के अंदर खत्म कर ली। अब हमें इसके दौरान बैकलॉग्स का क्या करना है, रिवीजन करना है। बेटा क्या करना है, रिवीजन करना है। जितनी भी बैकलॉग्स हमारी जो पिछले महीने की हमने कवर करी है उनका रिवीजन कर लेना है एक बार, ठीक है। उसके साथ साथ क्या करा हमने, राइटिंग प्रैक्टिस करी, लिख लिख के आंसर की प्रैक्टिस करी। अब ये जो महीना होगा ना, इसमें आपको लगाने हैं बहुत सारे सैंपल पेपर, जितने लगा सकते हो भैया कितने लगाएं आगे हम डिस्कस करेंगे, जब समय आएगा मैं वीडियोस लेकर आता रहूंगा, टेंशन नहीं लेनी आपको, है ना, सारी चीजें आपके लिए मैं लेकर आऊंगा। उसके साथ साथ गुड कंपनी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। अब जैसे एग्जाम पास आएगा ना तो दो प्रकार के दोस्त होंगे, एक जो मजे कर रहे होंगे, एक जो पढ़ रहे होंगे। अब आपको कंपनी अपनी सेलेक्ट करनी है, क्योंकि देखो होता क्या है ना, हम कंपेयर करते हैं हमारे दोस्तों से। अगर तुम्हारे दोस्त ही सारे के सारे ऐसे हैं जिनके की बीस में से पांच नंबर आ रहे हैं तो तुम्हारे ज्यादा से ज्यादा छह ही आएंगे। बट अगर तुम्हारे दोस्त ऐसे हैं जिनके बीस में से उन्नीस नंबर आ रहे हैं तो शायद तुम्हारे बीस में से बीस आएंगे। ये रियलिटी होती है। तो इस समय पर ना थोड़ा सा आपको उन दोस्तों से कट करना पड़ेगा जो कि प्रॉब्लम हो रहे हैं आपकी प्रिपरेशन के दौरान। मैं बोल रहा हूं सिर्फ दो महीने के लिए कट करो, जनवरी फरवरी और मार्च, उसके बाद अप्रैल से वापस से दोस्ती कर लेना। बट ये दो महीने थोड़ा सा कट कर लेना, ठीक है। ये हो गया हमारा पूरा का पूरा प्लानर जो कि है जनवरी का। याद रखना जनवरी में आपको सैंपल पेपर भी लगाने हैं, राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी है, रिवीजन भी करना है, है ना। अब फरवरी का जो महीना है वो हम आगे आपके लिए मैं लेकर आ जाऊंगा, टेंशन की बात नहीं है, बट ये आपको फॉलो करना है। सौ दिन का चैलेंज दे दिया है, इस चैलेंज को लो, फॉलो करो, और जितने भी स्पेशली जो स्टडी व्लॉगर्स हैं वो भी इस चैलेंज को फॉलो करो। आप व्लॉग्स बनाते हो तो उन व्लॉग्स में दिखाओ बच्चों को कि हाँ मैं भी पढ़ रहा हूं, मैं भी पढ़ रही हूं, ताकि और बच्चे आपसे मोटिवेट हों, वो भी पढ़ाई करें, ठीक है। तो ये सबको फॉलो करना है। अगर ये फॉलो करा, मैं गारंटी से बोलता हूं मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे। ऑन this note शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत, इस वीडियो को एंड करते हैं। Take care.